Hey guys welcome to our channel my name is Afsar and you watching technical Afsar YouTube channel. तो गाइस आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको instagram के बहुत ही एक इंटरेस्टिंग अपडेट के बारे में बताऊंगा, जो कि शायद आपको इस वीडियो के बाद अच्छा भी लग सकता है या फिर आप इसको थोड़ा नापसंद भी करेंगे। बट मैं आज के इस वीडियो के अंदर आपको बताऊंगा कि ये अपडेट क्यों इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इतना ज़्यादा अच्छा है एंड क्यों ये अपडेट बुरा है। तो गाइस देखिए, सबसे पहली बात यहाँ पर instagram के ऊपर अभी हाल ही में एक अपडेट आया है, जो कि सिर्फ मेरे एक अकाउंट के ऊपर आया है। बाकी जो मेरे दो अकाउंट है उनके ऊपर मुझे अभी तक ये अपडेट नहीं मिला है, जिस अपडेट का नाम है हाइड लाइक काउंट या फिर hide view count view count on post. मतलब कि आपकी जो भी पोस्ट है, जैसे कि ये पोस्ट है जिसके ऊपर आपको दिख रहा है सात लाख अट्ठाईस हज़ार अड़तीस यहाँ पर लाइक है, तो आप इन लाइक्स को हाइड कर सकते हैं। वो किस तरीके से अभी मैं आपको वो भी बताऊंगा एंड साथ में मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा, ये जो अपडेट है ना आपको अच्छा इसलिए लगेगा ताकि अगर आपकी किसी पोस्ट के ऊपर, मान लीजिए मेरे पाँच हज़ार फॉलोअर है एंड पाँच हज़ार फॉलोअर बहुत ज़्यादा है, अगर उसके हिसाब से मुझे पचास या साठ अगर लाइक आते हैं तो मुझे उन लाइक को हाइड करना ही अच्छा रहेगा, क्योंकि मेरे प्रोफाइल की जो रेपुटेशन है वो अच्छी नहीं आएंगी। एंड अगर आपके लाइक्स यहाँ पर बहुत ज़्यादा आते हैं तो डेफिनेटली आप अपने लाइक को यहाँ पर शो करेंगे ही, क्योंकि वो एक अच्छी बात होगी आपके व्यूअर के लिए एंड आपके प्रोफाइल को भी की भी जो रेपुटेशन है वो बहुत अच्छी रहेगी। तो इसीलिए ये दोनों अपडेट मैंने आपको बता दिया, अच्छा क्यों है एंड अच्छा क्यों नहीं है। तो अब मैं आपको बताता हूँ कि अपडेट किस तरीके से काम करता है। तो सबसे पहले हम आ जाते हैं हमारे प्रोफाइल के ऊपर एंड प्रोफाइल के ऊपर आने के बाद यहाँ पर सबसे पहले मैं अपने एक प्रोफाइल को पोस्ट को लेता हूँ एंड पोस्ट को लेने के बाद अभी आप देख सकते हैं नीचे liked by Afsar Shah and two others. नीचे हम दूसरे वाली पोस्ट के ऊपर आएंगे तो आप देख सकते हैं liked by Afsar Shah and others. तो यहाँ पर सेम इस लाइक इस पोस्ट के दोनों ही पोस्ट के ऊपर तीन लाइक्स है, एक मेरे इस अकाउंट का एंड दो मेरे दूसरे अकाउंट के। तो आप देख सकते हैं कि ऊपर वाले अकाउंट के ऊपर टू लाइक्स अदर्स दिख रहे हैं बट नीचे वाले में नहीं दिख रहे हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर हम इसके ऊपर क्लिक करते हैं लाइक्स के ऊपर एंड अदर्स के ऊपर एंड अभी आप देख सकते हैं कि यहाँ पर थ्री लाइक है जो कि यहाँ पर Afsar Shah techno Afsar and testing reels के नाम से है। अब हम हमारे दूसरे यहाँ पर अगर हम ओपन अगर करते हैं तो यहाँ पर भी तीन लाइक है, सेम बंदों ने लाइक किया है। तो किस तरीके से हम अपने लाइक को हाइड कर सकते हैं, अभी आप देख सकते हैं यहाँ पर मैं इस पोस्ट के लाइक को भी आपको हाइड करके बताऊंगा। सिंपली हम यहाँ पर थ्री लाइन के ऊपर क्लिक करते हैं, थ्री डॉट के ऊपर। उसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है हाइड लाइक काउंट। तो यहाँ पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे आप देख सकते हैं अफसर शाह एंड अदर्स, ऊपर आपको दिख रहा है लाइक काउंट हिडन। तो इस तरीके से आप अपने instagram की किसी पोस्ट को या फिर अगर आपने कोई वीडियो अगर अपलोड किया है एंड उस वीडियो के अगर आप व्यूज़ को हाइड करना चाहते हैं तो उसके लिए भी आपको ऑप्शन इसी तरीके से आ जाएगा, जिस तरीके से यहाँ पर आपको लाइक हाइड का हाइड लाइक का दिख रहा है तो आपको यहाँ पर हाइड व्यूज़ का ऑप्शन आ जाएगा।
अगर आप चाहते हैं कि ठीक है यहाँ पर हमारे लाइक काउंट हाइड ना हो तो आप यहाँ से अनहाइड भी कर सकते हैं। उसके बाद आपके यहाँ पर जो लाइक्स है वो अनहाइड हो जाएंगे। उसके अलावा गाइज यहाँ पर अगर आप कोई नई पोस्ट करते हैं, जैसे कि यहाँ पर मैं प्लस वाले आइकन के ऊपर क्लिक करता हूँ एंड प्लस वाले आइकन के ऊपर क्लिक करने के बाद सिंपली यहाँ पर मैं अपने पोस्ट के अंदर चला जाता हूँ एंड पोस्ट में जाने के बाद यहाँ पर सेम मैं इसी फोटो को लेता हूँ एंड फोटो को लेने के बाद सॉरी तो सबसे पहले हम यहाँ पर पोस्ट के अंदर जाते हैं एंड पोस्ट के अंदर जाने के बाद यहाँ पर हमने फोटो को क्लिक किया एंड यहाँ पर पोस्ट में इस फोटो को ले लिया है। अब इस फोटो को लेने के बाद जैसे हम यहाँ पर सॉरी यार यहाँ पर थोड़ी प्रॉब्लम हो रही है, तो गाइस जैसे हम यहाँ पर प्लस वाले आइकन के ऊपर क्लिक करेंगे एंड आइकन के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर न्यू पोस्ट का आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है। एंड यहाँ पर अगर हम कोई पोस्ट यहाँ पर डालेंगे तो डालते टाइम में आपको एक सेटिंग देखने को मिलेगी जो कि शायद आपने अभी तक नोटिस नहीं किया होगा। वो सेटिंग ये है, जो आप जहां पर अपने पोस्ट के अबाउट सेक्शन लिखते हैं उसके बाद आप उसका लोकेशन वगैरह यहाँ पर डालते हैं तो उसके नीचे आपको एडवांस सेटिंग का एक ऑप्शन देखने को मिलता है जो आपको सबसे नीचे दिख रहा है ग्रे कलर में। आप जैसे एडवांस सेटिंग के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके पास एक हिडन पेज ओपन हो जाएगा जो कि एडवांस सेटिंग का है, जहां पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलता है hide like and view counts on this post. अगर आप एक पर्टिकुलर पोस्ट जो आपने अभी भी अपलोड करी है आप उसके हाइड उसके लाइक को या उसके व्यूज को अगर आप हाइड करना चाहते हो तो यहाँ पर आप इसको इनेबल कर देंगे। अगर आप चाहते हैं कि उसके जो लाइक्स है वो यहाँ पर शो होते रहे तो आप इसको डिसेबल कर सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पर आप कमेंट को भी हाइड कर सकते हैं एंड अपने फोटो को आप फेसबुक के ऊपर भी शेयर कर सकते हैं। तो ये था वो ऑप्शन। एंड यहाँ पर मैं आपको बताऊं कि आप अपनी हर पोस्ट के लिए, एक पर्टिकुलर पोस्ट के लिए भी आप यहाँ पर अपने लाइक को हाइड भी कर सकते हैं, अनहाइड भी कर सकते हैं। वो इस तरीके से अपने थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करके हर पोस्ट के साथ में आप इस तरीके से कर सकते हैं। सो गाइस होप करता हूं कि आपको instagram का एक न्यू अपडेट अच्छा लगा होगा जिसके अंदर आप अपने पोस्ट के लाइक्स एंड व्यूज को हाइड कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। अगर आप चैनल के ऊपर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जोर से प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि इसी तरीके की इंटरेस्टिंग एंड हेल्पफुल वीडियोस मैं आप लोगों के लिए डेली लाता रहता हूँ। And thanks for watching, bye bye.